आज दोस्तों बात करने वाले हैं कि आप लोग अपने आधार biometric को online कैसे unlock करेंगे। दोस्तों अगर आपका biometric लॉक है तो आप लोग अपने biometric को कहीं पर भी दोस्तों देंगे तो वहाँ पे वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। जैसे कि दोस्तों आपको राशन लेने जाना होता है और वहाँ पे आप लोग अपना biometric देते हैं, थंब लगाते हैं, तो वहाँ पे वो एक्सेप्ट नहीं करेगा अगर आपका biometric लॉक है। तो अपने biometric को unlock करने के लिए सबसे पहले आपको ब्राउज़र में जाना है और वहाँ पे आपको सिंपल लिखना है uidai। तो इसके लिए दोस्तों आपको किसी लैपटॉप या फिर किसी सिस्टम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल दोस्तों आप अपने मोबाइल से भी इसको unlock कर पाएंगे। आपको दोस्तों अपने aadhar biometric को unlock करने के लिए सबसे पहला नियम दोस्तों यही है कि आपके aadhar card में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको सबसे पहला काम करवाना है कि अपने aadhar card में अपना मोबाइल नंबर लिंक करवा लेना है, I mean दोस्तों ऐड करवा लेना है। उसी के बाद ही आप इसको online unlock कर पाएंगे। और दोस्तों दूसरा कोई तरीका नहीं है कि आप लोग इसको स्टूडियो में जाके या फिर कहीं दुकान में जाके या फिर आधार सेंटर में जाके इसको unlock नहीं करवा सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर लिंक करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही दोस्तों आपको इस तरह का ऑनलाइन प्रोसेस करके unlock करना पड़ेगा। तो अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो सिंपली आपको यहाँ पे अपने मोबाइल में लिखना है uidai, उसके बाद इसकी वेबसाइट आ जाएगी, आपको इसी के ऊपर टिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों टिक करने के बाद uidai की वेबसाइट है, I mean दोस्तों जो aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है वो इस तरीके से ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर को स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे अपने aadhar biometric को unlock करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल आपको आधार सर्विस में आना है और आधार सर्विस में आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा लॉक unlock biometric. सिंपली आपको लॉक unlock biometric के ऊपर टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आपको लॉगिन के ऊपर टिक कर देना है। अब इसके बाद आपको अपने आधार नंबर को फिलअप करना है और उसके बाद यहाँ पे कैप्चा को फिलअप करना है। अब यहाँ पे अपने आधार नंबर को फिलअप कर दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा को फिलअप करना होता है और उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और उस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। अगर किसी भी वजह से दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक बार में ओटीपी नहीं जाता है तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये सेकंड चल रहे हैं। जब ये सेकंड दोस्तों समाप्त हो जाएंगे, I mean दोस्तों माइनस हो रहे हैं, तो जैसे समाप्त हो जाएंगे वैसे रिसेंड का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। I mean दोस्तों दोबारा आप ओटीपी भेज सकते हैं। कई बार लोग कहते हैं कि सर हमारे पास ओटीपी नहीं आ रहा है, तो कई बार सर्वर की दिक्कत हो जाती है, तो आपको थोड़ा सा वहाँ पे रिसेंड पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो ओटीपी है वो दोस्तों पहुँच जाएगी। ओटीपी को डालने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे टिक कर देना है।
अब यहाँ पे लॉगिन पे टिक करने के बाद जो आपका इंटरफेस है दोस्तों इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे अपने Aadhar card से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों को आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट्स अपडेट कर सकते हैं, आधार को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपको प्लास्टिक वाला Aadhar card चाहिए तो वो भी आप यहाँ पे पीवीसी कार्ड को ऑर्डर कर सकते हैं, एड्रेस अपडेट कर सकते हैं और भी दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हमको अपने biometric को अनलॉक करना था तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो लॉक अनलॉक biometric है यहाँ पे इस तरीके से आपको शो होगा। तो अगर दोस्तों आपको इस तरीके से शो हो रहा है तो इसका मतलब ये होता है कि आपका जो biometric है वो पहले से ही अनलॉक है। तो अगर यहाँ पे आपको कोई ताला नहीं मिल रहा है इसके सामने, अगर आपका लॉक होगा तो आपको रेड कलर का एक ताला बना होगा। तो अगर वो ताला बना हुआ है तो इसका मतलब ये होता है कि आपका biometric लॉक है। तो मैं आपको एग्जांपल तरीके से दिखाता हूँ, जैसे कि मैं इस पर टिक करूँगा और मैं एक बार इसको लॉक करके दिखाऊंगा, ठीक है। मैं इसको नेक्स्ट कर दे रहा हूँ। इसके बाद I understand वाले बॉक्स पे टिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे टिक करेंगे और इसके बाद देख सकते हैं मेरा जो biometric है वो यहाँ पे लॉक हो चुका है। इसके बाद हम दोबारा से डैशबोर्ड पे चलेंगे, गो टू डैशबोर्ड पे टिक करेंगे और इसके बाद हम दोबारा से biometric वाले ऑप्शन पे चलेंगे। तो अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा कि अगर आपका biometric लॉक होगा तो अगर आपका लॉक होगा तो इस तरीके से आपको ताला मिलेगा, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। तो अब इसको मुझे अनलॉक करना है तो वो कैसे करेंगे, तो सिंपली आपको इसके ऊपर टिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे टिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको I understand वाले बॉक्स पे टिक करना होता है। तो सिंपली आपको इस गोल वाले आइकन के ऊपर टिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। यहीं पे दोस्तों कई सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, जैसे कि आपको सिर्फ टेम्परेली मतलब कुछ देर के लिए अगर आपको अनलॉक रखना है तो आप इस पहले वाले ऑप्शन पे यूज़ करिए, और अगर दोस्तों आपको permanently unlock रखना है मतलब हमेशा के लिए अनलॉक रखना है तो आपको यहाँ पे नीचे वाले ऑप्शन का यूज़ करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन के जस्ट नीचे लिखा भी हुआ है कि शॉर्ट टाइम ड्यूरेशन, कहने का मतलब है कि जो आप अनलॉक करेंगे वो कुछ देर के लिए ही अनलॉक होगा, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे अनलॉक biometric permanently, तो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है until next time you lock, मतलब जब तक आप दोबारा लॉक नहीं करेंगे जैसे मैंने किया था अभी, तब तक ये अनलॉक ही रहेगा, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पे शॉर्ट टाइम के लिए करना है तो फर्स्ट ऑप्शन यूज़ करिए, और अगर आपको permanently करना है तो आप नीचे वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे permanently करना है तो यहाँ पे हमने permanently पे टिक कर दिया। इसका मतलब है जब तक मैं इसको अपने आप लॉक नहीं करूँगा तब तक ये हमेशा के लिए अनलॉक रहेगा। इतना होने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे टिक कर देना है।
और दोस्तों आप देख सकते हैं your biometric have been unlocked successfully यहाँ पे हो चुका है। इसके बाद दोस्तों मेरा जो biometric है वो हर जगह एक्सेप्ट हो जाएगा, चाहे मुझे राशन लेना हो वहाँ पे biometric लगाना हो, चाहे मुझे बैंक में केवाईसी करवाना हो, हर जगह पे मेरा जो biometric है वो दोस्तों अब एक्सेप्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है कि permanently आप लोग अपने biometric को unlock कैसे करेंगे। तो इसी तरीके से आप लोग भी अपने aadhaar biometric को permanently के लिए unlock रख सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इस प्रोसेस में कहीं पर भी कोई कन्फ्यूज़न होता है, कोई डाउट होता है, तो बेफिक्र होकर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं आपके कमेंट को उत्तर जरूर दूंगा। Thanks for watching दोस्तों, बाय बाय।